पानी दस्ता में नहीं जाए सकते क्योंकि इसको मोटर नीचे लगाऊ अगर गलती से भी पानी घुज गया तो वहां बेगाडी बंद हो जाए अभी बैटरी का ऐसे प्रोब्लम आ रहा है कि साथ प्लस हो जाता है साथ हो गया तो बेटरी लो जाता है अब लोग आई ओप आप लोग अच्छे होंगे और मैं जो डेली वीडियो जालता हो वह जरूर आप देखते होंगे तो आप देख सकते मेरे पीछे एक रिक्षा है मिश्टर मिथून चांड़े जी का ये रिक्षा प्राब्लाम किया क्या आता है अगर आप भी खरिजना चाला है घ्यान सबसे और इंपोर्टेंट हैं कितने तका ऐता ये इस वह मैं में तुर्द्धाइया प्रॉट्ट इसको एक लाग 55,000 पर जाती है और आपको आइडिया कहां साया यह गाड़ी खरिदने का ऑड़ी खरिदने ऐसा है कि कुछ दिन मतलब कुछ दिन पहले मैं बेरोजगर था तो मैंने सोचा की देखा सब को चलाते हुई कि इस समय चला रहे हैं तो उसमें से कुछ फाइदा हो रहा होगा मैंने इसी सोच के लिए इसको और चला रहा हूं कितना प्रॉफिट हो जाता है यह है कि अगर दिन पर अगर अच्छा से महनत करोगे तो हजार रुपा लगबक कहीं नहीं गया एक हजार रुपाय मिनिममम कहीं नहीं गया अगर अच्छा से महनत करोगे तो तो एक हजार आप बोल रहे हैं तो कितने बार चार्जिंग करना पड़ेगा फुल चार्जिंग देखो सर ऐसा है डिलर तो बोलता है क चार्जिंग करो तो फॉर्स प्लस जाएं गार कोई भी गाड़ी सो पलस नहीं जाता है तो आप दिन भर जो बोलर दिन बर में हजार अगर कमा सकते दौबर चार्जिंग करना पड़ेगा कर देखो कंटीनियु रणिंग के ऊपर है और पैसेंजर के ऊपर अगर कंटीनियु राइनिंग करो के तो इसना ज्यादा है नहीं Nb9 kM बहुत काम है हं अगर कंटीनुर रॉनिंग एक तो उसे बीच में आपको देखना है प्लस आपको Sep को भी बचाना है उसैस ना पड़ेगर है उसनी सवका है B3d पूरा चार्ज रहता है तो ब्रीज में चड़ जाते है जैसे अब लो हो गया तो पूरा उतर के दका मारते हो तो समझ जाना कि प्रीज जाना ही नहीं है कितने पैसेंजर एक टाइम में बैठ जाते हैं पीछे चार्जर इसके साथ मिला था चार्जर तो साथ मिला है कितने घंटे में फुल चार्ज होता है इसको बोलते हैं भी है पांस छे घंट अगर ऐसी कुछ निया साथ घंट मिनिमम लग जाता है फुल चार्ज होने में यानि कि आप समझ लो कि दीन बर चला लो मेंटी को मेंटेनिस करके रात में लगा दो और भूल जाओ सुवे आदमी बेरोजगार है तो जाहिए रोजगार करने के लिए इसी को मेंटेनस करी रहे हैं जो जहां पर अपना काम काम होता है चोटा हो या मोटा हो अभी बारिश में क्या रूपल्लम यह है कि जैसे बारी ज्यादा हो गया अगर बैटरी मोटर इसका नीचे लगा हुए भगारी प्रोबिलम कि क्वैंन तब इसका यह प्रॉबल्म शाठ आए सब हुए इस एक फंड़ रहा है उस जैसे ही ब्रेकिया पकड़ले है के cup यह जहां रहे 你ा फिर चसलम के इसके बाद फिर शर्विसिंग मधिन आई इसके भी lots कघंच ए अब आदकर इसके इतना इस तो आपको तो दिखाना ही पड़ेगा तो इनका जो रहता है पहला जांकारी देना चाहेंगे जो ये गाड़ी खरीदना चाहते हैं क्या-क्या चिछ का ध्यान दे एक गारी जो खरिदना चाहते हैं जित तो लो कोई प्रॉब्लम नहीं है कमा भी लो कोई प्रॉब्लम नहीं मगर उसके लिए बेटरी के लिए आपको पैसे जमा करना ही पड़ेगा सही बात चीक है बहुत महत्वफून जानकारी दिये आप अगर ये कोई लेना चाहता है और अगर आपसे एक बार कॉंटेक्ट करना चाहता है आपका नंबर में दे दूंगा नीचे बिल्कुल बिल्कुल दे सकते हैं मैं तो सभी को बताता हूं भाई लो कोई दिक्कत नी है अगर उस में और आप देख सकते हैं आठ मैने से चला रहे हैं रियल रिव्यू दिये हैं यह जो भी है रियालेटी बताएं इस गाड़ी का है ना कि क्या क्या एक्जैक्ली प्रॉब्लम होता है जैसे अगर आपको भी लेना है तो इनसे बार कॉंटेक्ट कर सकते हैं आप मैं राय मश आप दूसरों को भी हेल्प करेंगे आप अगर यह कोई शरीदना चाहिए तो तो आप मेरा ऐसी वीडियो देखा किजिए डेली में बिजनस रिलेटेड वीडियो डालता हूं स्ट्रीट रोड के किनारे जो भी बिजनस लगाते हैं और जो भी शोरूम के भी मैं वीडियो जालता हूं तो ऐसे वीडियो आप डेली मेरा देखा किजिए और कभी लाइफ में मत हार मानिये आप बहुत कुछ कर सकते हैं बहुत कम पूंजी में भी अपने लाइफ जी सकते हैं नेवर गयप इंडिया बाइगाइज स्यू सुन